Subscribe our channel and press the bell icon and never miss any update.
Dear students, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस प्यारे यूट्यूब चैनल पर। मैं आपका सर मिस्टर डी कुमार। पूर्व की भांति इस वीडियो में भी क्लास टेंथ के NCERT हिस्ट्री का चौथा अध्याय, जो कि है भारत में राष्ट्रवाद। तो इस चैप्टर से जितने भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आपके बुक में दिए गए हैं, जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है, तो उन सभी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस का आंसर मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इससे पहले मैंने आप लोगों को अध्याय एक, दो एवं तीन से जितने भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आपके बुक में दिए गए हैं, चाहे वो बहुवैकल्पिक प्रश्न हो या फिर रिक्त स्थान वाला प्रश्न हो या फिर मिलान चिन्ह वाला प्रश्न हो, तो उन सभी का आंसर मैंने आप लोगों को बता दिया है। उन सभी वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो आप उन सभी वीडियो को भी पहले ज़रूर देखें। फिलहाल आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप इसी प्रकार से चैप्टर वाइज जितने भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस है उसका आंसर पाना चाहते हैं तो आप इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि आपको हर एक आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन अप टू डेट मिलती रहेगी। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि देख सकते हैं आपका जो चौथा अध्याय है यह है भारत में राष्ट्रवाद। तो देखते हैं कि इस चैप्टर से कौन-कौन से ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आपके बुक में दिए गए हैं। तो इसमें देखिए मैंने कुछ पेज लिया है जो ऑब्जेक्टिव में, अ, कुछ चीज़ें काम आने वाली है। जैसा कि पेज से मैं कुछ आपको दिखाना चाहूँगा, ये आप देख सकते हैं आपके जो चैप्टर में जो जो पेज दिए गए हैं लगभग, अ, पच्चीस से छब्बीस पेज है, लेकिन इसमें मैंने, अ, दो तीन पेज का स्क्रीनशॉट लिया है जिसमें मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ऑब्जेक्टिव का आंसर कैसे खोजा जाता है। जैसे कि देखिए कोई, अ, टॉपिक आया कि उन्नीस सौ, सन उन्नीस सौ पंद्रह सत्रह के बीच एनी बेसेंट और तिलक, जिसको बाल गंगाधर तिलक, अ, कहा जाता है, पूरा नाम बाल गंगाधर तिलक है लेकिन शॉर्ट में उसको तिलक कहा गया है। तो उन्नीस सौ पंद्रह सत्रह के बीच एनी बेसेंट और तिलक ने आयरलैंड से प्रेरित होकर भारत में होम रूल आंदोलन आरंभ किया। तो आपके जो फिल इन द ब्लैंक्स वाले एक क्वेश्चन है जिसमें ये लाइन दिया गया है, जिसमें बाल गंगाधर तिलक का नाम दे दिया गया है, होम रूल लीग आंदोलन का आरंभ भी दिया गया है, लेकिन एक नाम नहीं दिया गया है जो कि है एनी बेसेंट का। तो मैं आपको दिखाऊंगा उस वहाँ पे जो आपका आंसर हो जाएगा वो एनी बेसेंट होगा। और आपका जो पहला एमसीक्यू टाइप से क्वेश्चन है कि गदर पार्टी की स्थापना किसने और कब की, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि लाला हरदयाल के प्रयास से उन्नीस सौ तेरह में गदर पार्टी को स्थापित कर भारत में सशस्त्र क्रांति का प्रयास किया। तो ये आपका यहाँ पे देख सकते हैं। इसी तरह से जो है ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के, अ, सॉल्यूशन के लिए या आंसर के लिए इसी तरह से बुक में रीडिंग करके आपको या तो हाईलाइट कर लेना होता है या फिर उसको अंडरलाइन कर लेना होता है, ताकि जब भी आप पेज पलटे तो आपका नज़र इन हेडलाइंस पे पड़े। तो चलिए अब बढ़ते हैं यहाँ पे एक और, अ, मैं आपको ऑब्जेक्टिव दिखाना चाहूँगा जो कि आप देख सकते हैं। कोई पूछे कि रॉलेट एक्ट जो है वो कब पारित हुआ था, उन्नीस सौ उन्नीस में पारित हुआ था। इसी प्रकार जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, तो ये तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हुआ था, अ, जो कि पंजाब में हुआ था। तो इस तरह से आप लोग जो है आंसर याद रख सकते हैं।
तो देखते हैं अब जो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, जो कि आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, इसमें जो है विकल्प वाले लगभग दस प्रश्न है, उसके बाद फिल इन द ब्लैंक्स वाले भी प्रश्न हैं और मैचिंग वाले अर्थात मिलान वाले भी प्रश्न हैं। तो सभी का आंसर मैं आपको बता रहा हूँ। पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि गदर पार्टी की स्थापना किसने और कब की। तो मैंने आपको पहले ही पढ़ के दिखा दिया कि लाला हरदयाल के प्रयास से 1913 ईस्वी में जो है गदर पार्टी की स्थापना की गई। तो इसका आंसर ग हो जाएगा, लाला हरदयाल 1913 ईस्वी। दूसरा है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड किस तिथि को हुआ? तो जालियांवाला बाग हत्याकांड जो है यह आपका तेरह अप्रैल 1919 ईस्वी को हुआ, जो अभी जस्ट मैंने पढ़ा है। तेरह अप्रैल 1919 ईस्वी को जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। फिर यहाँ पे देख सकते हैं तीसरा क्वेश्चन है कि लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था? तो लखनऊ समझौता जो हुआ था ये 1916 ईस्वी में हुआ था। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर क हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन है कि असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ था? तो असहयोग आंदोलन का जो प्रस्ताव पारित हुआ था ये कलकत्ता अधिवेशन में पारित हुआ था। कितने ईस्वी में? तो ये जो है सितंबर 1920 में पारित हुआ था। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर क हो जाएगा। देखिए असहयोग आंदोलन को जो आरंभ किए थे, जो इसका नेतृत्व कर रहे थे वो महात्मा गांधी जी थे, जिन्होंने असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, दांडी यात्रा, तो इन सभी चीज़ों के बारे में जो है वो उन सभी चीज़ों का नेतृत्व कर रहे थे। फिर पांचवा क्वेश्चन है कि भारत में खिलाफत आंदोलन कब और किस देश के शासक के समर्थन में शुरू हुआ? तो भारत में खिलाफत आंदोलन जो है 1920 ईस्वी में शुरू हुआ। किस देश के शासक के समर्थन में? तो तुर्की के शासक के समर्थन में जो है शुरू किया गया। कौन सा आंदोलन? तो खिलाफत आंदोलन। कितने ईस्वी में? तो 1920 ईस्वी में। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर क हो जाएगा। इसी प्रकार छठा क्वेश्चन देख सकते हैं कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब और किस यात्रा से शुरू हुआ? तो जो डांडी यात्रा था, जो महात्मा गांधी जी ने लगभग 1930 ईस्वी में, 1930 ईस्वी में डांडा या, डांडी यात्रा शुरुआत किए थे, जो गुजरात से शुरुआत की गई थी। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है कब और किस यात्रा से शुरू हुआ? तो डांडी यात्रा से शुरू हुआ 1930 ईस्वी में। फिर यहाँ पे देख सकते हैं सातवां क्वेश्चन है कि पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ? तो पूर्ण स्वराज की मांग का जो प्रस्ताव है यह आपको लाहौर अधिवेशन में, जो कि उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था, तो लाहौर अधिवेशन में पारित हुआ। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर को हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस लाहौर। इस तरह से आठवां क्वेश्चन देख सकते हैं, राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ, जिसको आप आर एस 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 के नाम से जानते हैं, आर एस एस शॉर्ट में कहा जाता है आर एस एस, पूरा नाम है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ। तो इसकी स्थापना कब और किसने की? तो देखिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना जो है ये 1925 ईस्वी में नागपुर में की गई। किसके द्वारा? तो के बी हेडगेवार के द्वारा। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन है कि वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस आ, किसान आंदोलन के दौरान दी गई? तो बारदोली की जो किसान आंदोलन हुई थी उसी के दौरान जो वल्लभ भाई पटेल है उसको सरदार की उपाधि दी गई और उसी के बाद से जो है वल्लभ भाई पटेल को सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम से जाना जाने लगा। तो इसका आंसर हो जाएगा क, जो बारदोली आंदोलन के दौरान जो है वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि मिली।
दसवां क्वेश्चन देख सकते हैं कि रंपा विद्रोह कब हुआ? तो रंपा विद्रोह जो हुआ था वो आपका 1916 ईस्वी में हुआ था। इसका आंसर ऑप्शन नंबर क हो जाएगा। अब देखिए रिक्त स्थान वाला जो फिल इन द ब्लैंक्स वाला है ये भी आप देख लें। तो फिल इन द ब्लैंक्स वाले में पहला जो क्वेश्चन है कि बाल गंगाधर तिलक, और यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया था कि बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट ने होम रूल लीग आंदोलन को शुरू किया। दूसरा है कि डॉट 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 भारत में खिलाफत आंदोलन के नेता कौन थे? तो भारत में खिलाफत आंदोलन के नेता महात्मा गांधी थे। इसी प्रकार सविनय अवज्ञा आंदोलन के भी नेता महात्मा गांधी थे। जो आपका असहयोग आंदोलन था उसके भी नेता जो थे वो महात्मा गांधी ही थे। तो महात्मा गांधी ने विभिन्न प्रकार के आंदोलन जो है किए भारत को स्वतंत्र करने हेतु। अब यहाँ पे देख सकते हैं तीसरा जो है यहाँ पे 22 नहीं होगा, ये 12 होगा। 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन जो है स्थगित हो गया। इसके इसके पीछे का रीज़न यही था, असहयोग आंदोलन का जो उद्देश्य था कि अहिंसा के थ्रू, मतलब किसी भी प्रकार का हिंसा नहीं करना है, अहिंसक रूप से आपको आंदोलन करना है और उसके थ्रू अपनी भी जो, अपनी जो भी मांगे हैं वो ब्रिटिश सरकार से पूरी करवानी थी। लेकिन उसी दौरान जब आंदोलन हो रही थी तो चौरा चौरी जगह में जो है आपको पता होगा कि आंदोलन के दौरान पुलिसों के द्वारा फायरिंग की गई आंदोलनकारियों पे, और वो जो है फायरिंग के दौरान जो है बहुत ही वो जो आंदोलन थी वो हिंसात्मक रूप ले ली और जो वहाँ का चौरा चौरी पुलिस स्टेशन था उसको जला दिया गया और वहाँ पे लगभग 22 पुलिसकर्मियों की मृत्यु हो गई। तो इसी से आहत होकर जो महात्मा गांधी जी थे, जिन्होंने असहयोग आंदोलन को आरंभ किया था, वो चूँकि चाहते थे कि ये अहिंसक रूप से चले, लेकिन वहाँ पे हिंसा हो गई, जिसको देखते हुए 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया गया। तो ये 22 नहीं, यहाँ पे 22 लिखा है, 22 नहीं होगा, 12 फरवरी होगा। फिर है साइमन कमीशन के अध्यक्ष कौन थे? तो साइमन कमीशन के अध्यक्ष सर जॉन साइमन थे, ये आपको याद रखना है। साइमन कमीशन के अध्यक्ष सर जॉन साइमन थे। पांचवा है कि डॉट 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 किसमें जो है कहता है कि कर के विरोध में आंदोलन आरंभ हुआ। तो किसान आंदोलन में जो किसान आंदोलन हुआ था उसमें भूमि कर के विरोध में जो जमीन के ऊपर कर टैक्स लगाया गया था तो उसके विरोध में आंदोलन आरंभ हुआ। छठा क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे, जिन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की पहले ही जैसे ही इसका गठन किया गया, तो उनके जो अध्यक्ष थे वो व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। व्योमेश चंद्र बनर्जी जो थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे। अब सातवां क्वेश्चन है कि डॉट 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 यहाँ पे देख सकते हैं, मैं बताना चाहता हूँ कि 11 अप्रैल 1936 को जो है अखिल भारतीय किसान सभा का गठन लखनऊ में हुआ था। 11 अप्रैल 1936 ईस्वी को अखिल भारतीय सभा का गठन जो है लखनऊ में हुआ था। और यहाँ पे देख सकते हैं कि उड़ीसा में जो उड़ीसा में एक जगह है दसपल्ला, तो उड़ीसा में दसपल्ला में जो है खोंड विद्रोह हुआ था। खोंड विद्रोह, उड़ीसा में दसपल्ला में खोंड विद्रोह हुआ। इसी तरह से आप देख सकते हैं फिल इन द ब्लैंक्स वाला क्वेश्चन जो है ये इसका आंसर मैंने आपको बता दिया। अब जो मैचिंग वाला है, मिलान वाला, ये भी आप देख ही लें, यहाँ पे ऑलरेडी पहले से मिला के मैंने रखा है, आप लोगों को केवल समझाना है। जैसे देखिए गांधीवादी चरण, मतलब गांधीवादी समय कब से कब तक था, तो ये 1919 से लेकर 1947 तक चली थी, जिसमें गांधी जी का अच्छा खासा जो है जनता पे प्रभाव पड़ा गांधी जी के विचारों का।
तो यहाँ पे गांधीवादी चरण जो है उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक का जो समय था, अवधि था, वहाँ तक रहा। उसके बाद है चौरा चौरी चौरी चौरा हत्याकांड। तो ये चौरी चौरा हत्याकांड जो है, जो पाँच फरवरी 1922 को घटी थी, जिसमें चौरी चौरा पुलिस स्टेशन को जला दिया गया था, उस पर आक्रमण किया गया था और लगभग 22 पुलिसकर्मी पुलिसकर्मियों की मृत्यु हो गई थी। तो ये आपका पाँच फरवरी 1922 को हुई थी और इसी से आहत होकर गांधी जी ने 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया था। कांग्रेस के जो जो प्रथम अध्यक्ष थे वो आपका मदन मोहन मालवीय थे। कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष मदन मोहन मालवीय थे। बंगाल विभाजन वापस लिया गया 1911 ईस्वी में। देखिए, जब ये बंगाल को दो भागों में विभाजित किया गया, पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल, तो हिंदू मुस्लिम जो है एकजुट होकर इनका जो है बड़े ही कड़ाई के साथ विरोध किए और इस तरह का आंदोलन छेड़ दिया कि जो ब्रिटिश शासन थे, ब्रिटिश शासक थे, उसको मजबूर होकर बंगाल विभाजन को 1911 ईस्वी में वापस लेना पड़ा। और यहाँ पे देख सकते हैं हिंदू महासभा का जो हिंदू महासभा की स्थापना हुई थी 1915 ईस्वी में हुई थी। और यहाँ पे देख सकते हैं मोपला विद्रोह, मोपला विद्रोह जो है ये आपका केरल में शुरू हुआ था, मोपला विद्रोह केरल में हुआ था। तो इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं। ये सभी आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन ही है जो आपके बोर्ड एग्जाम में बार बार रिपीट किए जाते हैं। तो आशा करता हूँ आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए और इसी प्रकार की वीडियो पाने के लिए आप नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिलती रहे। मिलते हैं नए वीडियो में नए चैप्टर्स के क्वेश्चन के आंसर के साथ। तब तक के लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat। Thank you, thank you so much.
Subscribe our channel and press the bell icon and never miss any update.